नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel GK trick पे। सो आज के वीडियो में हम PGT, TGT, TET, JBT commission MCQs करेंगे, PREVIOUS YEAR QUESTIONS करेंगे। हम जीके के क्वेश्चन से आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। अभी का जो एग्जाम है उसमें भी आपको इंपॉर्टेंट होंगे ये क्वेश्चंस, तो इसको देखना मत भूलिएगा। उससे पहले आपको बता दो, अगर आपने Pariksha app को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर लो। यहाँ पे आपको मॉक टेस्ट एवं टेस्ट सीरीज मिलेंगे। डेली मॉक टेस्ट भी होंगे जो फ्री होंगे, लेकिन जो टेस्ट सीरीज है आपको वो पेड होगी। तो यहाँ पे टेस्ट सीरीज जो है H P T T TET arts, H P T T TET non medical, medical की जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की टेस्ट सीरीज है, एच पी जी के पावर पैक करंट अफेयर्स है, एच पी पुलिस कांस्टेबल की टेस्ट सीरीज है, H P police sub inspector की भी आपको मॉक टेस्ट मिल जाएगी। तो आपको करना क्या है, Pariksha आपको डाउनलोड करना है, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मैक्सिमम टू सेवेंटी नाइन रुपीज़ की टेस्ट सीरीज़ है, लेकिन जैसे ही आप GKTRICK50 code use करेंगे, GKTRICK50 code use करेंगे तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। यहाँ पे क्या मिलेगा, फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। तो ये जो टेस्ट सीरीज़ है वो आपको वन फोर्टी रुपीज़ की पड़ेगी। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आपको ये टेस्ट सीरीज़ खरीदनी चाहिए, मैं ये बोल रहा हूँ कि आप अगर, अ, किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको एक टेस्ट सीरीज़ की ज़रूरत पड़ती है, आपको एक मार्गदर्शन की ज़रूरत पड़ती है। तो उसके लिए, उस मार्गदर्शन के लिए ये टेस्ट सीरीज़ आपके लिए बनी है कि किस तरह से क्वेश्चन आपको टेस्ट में मिल सकता है। तो आप इसको खरीद सकते हैं। GKTRICK50 code use करना है आपको, तभी आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। तो आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, जितने भी एग्ज़ाम हैं उसके लिए ये टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है, और हिमाचल रिलेटेड एग्ज़ाम जितने भी हैं उन सभी के लिए टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल है, और ये क्वेश्चंस भी उन सभी के लिए हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। उन पर्वत श्रृंखला को क्या कहते हैं जिसमें मध्य भाग नीचे धंस जाता है और अगल बगल के भाग ऊंचे खड़े रहते हैं? मान लो ये पर्वत श्रृंखला है कोई, ठीक है, इसका अगर बीच का भाग धंस जाता है नीचे और ये जो साइड का भाग है ये खड़ा रहता है, तो उसको क्या बोलते हैं? तो उसको बोलते हैं हम ब्लॉक माउंटेन। कौन से माउंट माउंटेन बोलते हैं? ब्लॉक माउंटेन या फिर भ्रंश घाटी इसको बोल देते हैं। क्या बोलते हैं? भ्रंश घाटी। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से निकलती है? यानी कि जो मैंने ये बताया कि ये बीच का पोर्शन जो है धंसा हुआ है तो ये भ्रंश घाटी है। अब यहाँ से धंसा हुआ है पोर्शन तो यहाँ से कुछ नदी निकल सकती है, पानी निकल सकता है। तो इनमें से कौन सी नदी जो है वो भ्रंश घाटी से निकलती है? तो नर्मदा जो नदी है वो आपकी भ्रंश घाटी से निकलती है। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आंसर की आपको सारे की सारे लास्ट में मिल जाएगी और सारे के सारे जीके के लेक्चर जो है आपको मेरे आई बटन में मिल जाएंगे। आपको यहाँ पे ऊपर आई बटन दिख रहा होगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको वहाँ पर मिल जाएंगे और आपको प्लेलिस्ट भी सारी की सारी वहाँ पर मिल जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में हिमालय की लंबाई कितनी है? देखिए ये आपका इंडिया है, ठीक है, तो इस तरह से आपका ये हिमालय बनता है यहाँ पे, ठीक है, इस तरह से। तो ये आपका, हम जिस इलाके में रहते हैं, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, और पंजाब वगैरह। तो ये जो इलाका है ये आपका पश्चिम पश्चिम जो है हिमालय है और ये मध्य हिमालय आता है उत्तर प्रदेश, बिहार, और ये आपका पूर्वी हिमालय आता है जिसमें सेवन सिस्टर स्टेट्स आती है। तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक का की लंबाई पूछी गई है, भारत में हिमालय की लंबाई कितनी है? तो भारत में हिमालय की लंबाई है 2500 किलोमीटर। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, केवलादेव नेशनल पार्क जो कि साइबेरियाई पक्षी के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पर स्थित है? केवलादेव नेशनल पार्क, इसको घाना नेशनल पार्क भी बोल सकते हैं, केवलादेव घाना नेशनल पार्क साइबेरियाई पक्षी के लिए फेमस है, माइग्रेटरी स्पीशीज आती है यहाँ पे फेमस। तो वो कहाँ पर है आपका? वो है आपका राजस्थान में। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। राजस्थान के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो आपके अशोक गहलोत जी हैं और कलराज मिश्र जो है आपके गवर्नर हैं वहाँ के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सुदूर भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? इनमें से पूछा गया है कि सुदूर भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है वो कौन सा है? तो दक्षिणतम बिंदु है आपका सुदूर भारत का इंदिरा पॉइंट। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। और मध्य भारत का दक्षिणतम बिंदु पूछा गया तो आपका कन्याकुमारी, जिसमें एक जगह है केप केमो, केमोरी, केप केमोरी, ठीक है, तो उसको वो है। टेन डिग्री चैनल आपका अंडमान निकोबार आइलैंड में है, ठीक है, और केरला की राजधानी जो है आपकी तिरुवनंतपुरम है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बेसाल्ट किस तरह की चट्टान से प्राप्त होता है? बेसाल्ट पूछा गया है कि किस तरह की चट्टान से प्राप्त होता है। तो देखिए जनरली तीन तरह की चट्टानें होती है, आग्नेय, अवसादी और तलछटी कायांतरित चट्टानें। तो बेसाल्ट जो है वो आपका आग्नेय चट्टाने से प्राप्त होता है, यानी कि इग्नियस रॉक्स से प्राप्त होता है, इग्नियस रॉक्स से प्राप्त होता है। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। ग्रेनाइट भी जो है आपका इग्नियस चट्टानों से, इग्नियस रॉक से प्राप्त होता है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन सा शब्द यूनानी है? यहाँ पे कुछ शब्द दिए हुए हैं, कौन सा शब्द पूछा गया है यूनानी है? तो देखिए सुनामी जो शब्द है वो जापानी शब्द है, मॉनसून जो शब्द है वो आपका अरबी शब्द है, टाइफून जो शब्द है वो आपका चीनी शब्द है, साइक्लोन जो शब्द है वो आपका यूनानी शब्द है। कौन सा? यूनानी। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस चट्टान का निर्माण ज्वालामुखी उद्गार द्वारा निकले मैग्मा और लावा के जमने से होता है? कौन सी चट्टान ऐसी है जिसका निर्माण जो है ज्वालामुखी उद्गार द्वारा निकले मैग्मा और लावा के जमने से होता है? तो देखिए मान लीजिए ये पर्वत श्रृंखला है, अब नीचे से यहाँ पे, यहाँ से जो है मैग्मा और लावा निकला है, तो यहाँ पे आपका जो है ये निकलेगा उद्गार। अब ये मैग्मा यहाँ पे जम चुका है पूरा का पूरा, तो ये जब कूल होगा तो ये जमेगा, कठोर हो जाएगा, तो ये कौन सी चट्टानें होंगी? तो यह होंगी आपकी आग्नेय चट्टानें। सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ज्वार भाटा कब आता है? तो ज्वार भाटा कब आता है? देखिए जनरली जो है ज्वार भाटा जो है बारह घंटे में एक बार आता है, यानी कि चौबीस घंटे में दो बार आएगा। तो ज्वार भाटा जो है तभी आता है जब चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण बल है उस पर पड़ता है, या फिर पृथ्वी का केंद्रीय बल पड़ने पर। तो ब और सो दोनों में से डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भूकंप के अध्ययन को क्या कहते हैं? भूकंप के अध्ययन को, तो हम भूकंप को जो है मापने के यंत्र को क्या बोलते हैं? सिस्मोग्राफ। मैंने कल करवाया था आपको सिस्मोग्राफ, लेकिन भूकंप के अध्ययन को क्या बोलेंगे? सिस्मोलॉजी। लॉजी होती है स्टडी, सिस्मोलॉजी। बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आंसर की यहाँ पर आपको लास्ट में मिल गई है। अगर इसमें कोई गलती हो गई है तो माफ़ करना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सारे के सारे, आपको किसी भी एग्जाम में आ सकते हैं, तो इसको देखना मत भूलिएगा और प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा वीडियो को। अगर आपके पास फेसबुक पेज है कोई तो वहाँ पर भी शेयर कर सकते हैं। अगर आपके पास व्हाट्सएप है तो व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए। थोड़ा सा मुझे भी कुछ गुरु दक्षिणा दे दीजिए कुछ ना कुछ, क्योंकि मैं भी आपके लिए जो है काफ़ी समय से लेक्चर्स बनाता हूँ, काफ़ी प्रिपेयर करता हूँ पहले, तब जाके लेक्चर्स बनते हैं। तो Pariksha app को डाउनलोड कर लीजिए, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो GK trick fifty code use करना है आपको सभी टेस्ट सीरीज़ के लिए, GK trick fifty code. तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।